नमस्कार, जोहार, मेरा नाम है अवंतिका और आप देख रहे हैं the fourth pillar dot news. अब झारखंड में सिर्फ झारखंडियों को ही नौकरी मिलेगी। जी हाँ, बिल्कुल सही सुना आपने। मुख्यमंत्री ने झारखंड विधानसभा में राज्य के युवाओं को रोजगार की गारंटी देते हुए एक बड़ा ऐलान कर दिया है कि अब झारखंड में किसी बाहरी व्यक्ति को रोजगार नहीं दिया जाएगा। बीते कल यानी 4 अगस्त को झारखंड विधानसभा के मानसून सत्र का अंतिम दिन था। सत्र के समापन भाषण में मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने राज्य के छात्र छात्राओं के लिए बड़ी खुशखबरी का ऐलान किया है। मुख्यमंत्री ने समापन भाषण में ऐलान किया कि झारखंड में किसी बाहरी व्यक्ति को नौकरी नहीं देंगे। इसके साथ ही मुख्यमंत्री ने अपने भाषण में 1932 खतियान आधारित नियोजन नीति का भी जिक्र किया। उन्होंने कहा कि 1932 के खतियान आधारित स्थानीय नीति को हमने विधानसभा से पास कराकर राजभवन भेजा था, उसे उलझाकर रख दिया गया, लेकिन हमारा प्रयास कम नहीं हुआ है। विश्वास रखें, हम इसे फिर से लाएंगे। मुख्यमंत्री ने अपने भाषण में यह भी कहा कि राज्य में एसटी, एससी और ओबीसी को 50% और ईडब्ल्यूएस के लिए 10% नौकरियां आरक्षित हैं। ऐसा नहीं होगा कि शेष 40% में सभी बाहरी ही नौकरी पाएंगे। उन्होंने पूर्व की रघुवर सरकार से तुलना करते हुए कहा कि पूर्व की सरकार में तो 75% तक बाहरी नौकरी पा रहे थे, अभी भी 15 से 20% बाहरी राज्य में नौकरियों में अपनी जगह बना लेते हैं, लेकिन इसे भी हम जल्दी ही जीरो कर देंगे। सीएम सोरेन ने कहा, 1932 के खतियान आधारित स्थानीय नीति और पिछड़ों को 27% आरक्षण वाले विधेयक को पारित कराकर राजभवन भेजा गया था, जहां राज्यपाल ने इन विधेयकों को लटका दिया। मुझे पूरा यकीन है कि संविधान के आर्टिकल 200 के तहत राज्यपाल द्वारा संदेश के साथ ये बिल विधानसभा को नहीं भेजना साजिश का एक हिस्सा है, ताकि हम ये दोनों विधेयक फिर से विधानसभा से पारित कराकर उसे राज्यपाल को ना भेज पाएं। बता दें, संविधान का अनुच्छेद 200 राज्यपाल की शक्तियों की बात करता है। अनुच्छेद 200 के अनुसार राज्यों की विधायिका द्वारा पारित विधेयक राज्यपाल के समक्ष प्रस्तुत किया जाएगा। राज्यपाल विधेयक पर अपनी सहमति दे सकते हैं या इसे अस्वीकृत कर सकते हैं। राज्यपाल इस विधेयक को संदेश के साथ या बिना संदेश के पुनर्विचार किए ही विधायिका को वापस भेज सकते हैं, पर पुनर्विचार के बाद दोबारा विधेयक आ जाने पर वह इसे अस्वीकृत नहीं कर सकते हैं। इसके अतिरिक्त वह विधेयक को राष्ट्रपति के पास विचार के लिए भेज सकते हैं। जहां एक तरफ राज्य सरकार कह रही है कि सिर्फ झारखंडियों को नौकरी दी जाएगी और एक तरफ सरकार कह रही है कि 60-40 वाली नियोजन नीति पर ही नियुक्तियां की जा रही हैं। बता दें, राज्य में इस समय सहायक आचार्य नियुक्ति के साथ-साथ 8 विभिन्न पदों पर नियुक्ति की प्रक्रिया चल रही है। इसके तहत 35,000 से अधिक पदों पर बहाली होगी। इन बहालियों को लेकर विपक्ष सरकार पर हमेशा हमलावर रहा है। नियोजन नीति को लेकर सवाल खड़े होते रहते हैं। परीक्षार्थियों के साथ-साथ भाजपा ने भी इस पर सवाल खड़ा किया है कि आखिर किस नियोजन नीति के तहत राज्य सरकार नियुक्तियां कर रही है।
बता दें, मानसून सत्र में नियोजन नीति को लेकर सदन में आजसू सुप्रीमो सुदेश महतो ने सरकार से सवाल किया कि राज्य सरकार आखिर किस नियमावली पर नियोजन कर रही है। इस पर सरकार के संसदीय कार्य मंत्री आलमगीर आलम ने सरकार के तरफ से जवाब में कहा, जिनकी प्रक्रिया चल रही है वो सभी 2019 के नीति से ही प्रभावित होंगी। सरकार ने 60-40 के जरिए नियोजन की बात कही है। मंत्री आलमगीर आलम ने अपने जवाब में कहा कि 60% सीट झारखंड के स्थानीयों के लिए आरक्षित होंगे और 40% बहाली मेरिट के आधार पर होगी। अगर बात करें झारखंड के स्थानीय और नियोजन नीति की, तो राज्य में स्थानीय और नियोजन नीति हमेशा विवादों में रहा है। 23 सालों के झारखंड में अब तक स्थानीय और नियोजन नीति का एक निश्चित पैमाना नहीं बनाया जा सका है। 23 सालों में 3 बार स्थानीय और नियोजन नीति बनाई गई और रद्द हुई है। सबसे पहले राज्य बनने के बाद बाबूलाल मरांडी के नेतृत्व में बनी सरकार ने स्थानीय और नियोजन नीति बनाकर राज्य में नियुक्ति प्रक्रिया शुरू करने की कोशिश की। स्थानीय और नियोजन नीति में खामियों की वजह से झारखंड हाई कोर्ट ने इसे रद्द कर दिया था, जिसके बाद साल 2016 में रघुवर सरकार फिर से नियोजन नीति लेकर आई, जिसके तहत राज्य के 13 जिलों को अनुसूचित क्षेत्र और 11 जिलों को गैर अनुसूचित श्रेणी में बांटकर नियुक्ति प्रक्रिया शुरू की। यह नियोजन नीति भी लंबी कानूनी लड़ाई के बाद रद्द कर दी गई। फिर साल 2019 में हेमंत सरकार ने रघुवर शासनकाल में बनी नियोजन नीति को खारिज करते हुए वर्ष 2021 में एक नई नियोजन नीति बनाई, जिसके तहत झारखंड से मैट्रिक इंटर पास की अनिवार्यता और प्रत्येक जिला में उर्दू एवं क्षेत्रीय भाषाओं की मान्यता दी गई। झारखंड हाईकोर्ट में याचिका दाखिल होने के बाद कोर्ट ने इसे फिर से रद्द कर दिया था। नियोजन नीति की लड़ाई राज्य में लंबे समय से चल रही है। अब देखना होगा कि मुख्यमंत्री hemant soren का झारखंडियों को नौकरी देने के पीछे क्या मास्टर प्लान है और यह कितना सक्सेसफुल हो पाता है। फिलहाल के लिए इतना ही। देखते रहें the fourth pillar dot news.
अगर आप चाहते हैं कि हमारे वीडियोस का नोटिफिकेशन आपको बिना देरी के मिलता रहे तो आप इस चैनल को फॉलो और सब्सक्राइब जरूर कर लें। बाकी आप हमारे काम को लेकर कोई सुझाव हमें देना चाहते हो तो कमेंट बॉक्स में आप सादर आमंत्रित हैं। इसके अलावा हमारे वीडियोस आपको अलग-अलग ठिकानों जैसे फेसबुक, इंस्टाग्राम, ट्विटर पर भी देखने को मिलेंगे, जिसके लिंक डिस्क्रिप्शन में डाल दिए गए हैं। शुक्रिया।